हमारे पहले जो तीन ग्यारंटी हमने गोशित की थी उसमें पहली ग्यारंटी तो भागीदारी न्याय ग्यारंटी और कॉंग्रेस पार्टी इस ग्यारंटी पे राश्टी स्थर पर जाती इगत जनगर्णा का करने की घोशना हमने की थी और इससे सामाजी न्याय मिलेगा और जिन लोग आज तक बहुत से जो जनता उनके हक थे वो हक उनको नहीं मिला इसलिए हमें चाहते हैं कि सबको न्याय मिलने के लिए वो हमने एक बागीदारी न्याय ग्यारंटी अनौन्स की दूसरी जो है दूसरी ग्यारंटी किसानों के लिए MSP का हमने अनौन्स किया और ये वसलों की MSP ग्यारंटी खरीदने का कानौन हम बना रहे हैं इसको लेगलाइज कर रहे हैं ये एक हमारी ग्यारंटी है और तीसरी ग्यारंटी इवान आए ग्यारंटी जो इवाओं के लिए हम खास करके जो इंप्लॉमेंट में उनको जगा नहीं मिल रहे हैं और 45 साल में इतना बहुत बड़ा अनेंप्लॉमेंट इस देश में हुआ है और उसके लिए सरकार जिस टंग से इस समस्चा को सुलजाना चाहिए था वो सुलजा नहीं सके और बहुत सी बाते करके उन्होंने इसको निप्टाने की कोशिश कर रहे तो एक भरती बरोसा जिसका निर्णे हमने लिया वो एक खास है जो खाली जगे हैं जल से जल हमारी सरकार आने के बाद इसको भी हम बरेंगे और जितने भी विकेंसी से तो अगर हम बरें तो एक पक्की नौकरी सबको मिलेगे इस द्रस्टी से ये भरती बरोसा एक और जो पक्की नौकरी ये जो है खास करके इवाओं में बहुत से जगे स्किल डेवलप्मेंट नहीं है अप्रेंटिसिप कोर्स को पीछे ढकल दिया गया है 1961 में जो अप्रेंटिसिप एक कोर्स हमेशा हर इंडस्टी में होता था उसको स्टाइफन भी देते थे और जैसा जीएस्टी स्वारी जीटी टी सी जीएस्टी यादारी बहुत तो उसकी मार बहुत गिरी हमको उसलिए तो जीटी टी सी जो इंडस्टीस डेपार्टमेंट के ओर से एक साल के लिए ट्रेनिंग दिया जाता है उसको उनके उपर कम से कम एक लाक रुपए खर्च किया जाता है वो स्कीम को हम मजबूत बनाएंगे यह पहली नवकरी पक्की यह इवान याई गैरेंटी के तहेती यह हम करेंगे इसके अलावा और एक घोशना अभी हमने किया है आज नंदूर बार में जो गैरेंटी हमने सुभे यहां से लिख के भेजी थी वो वहां पर पब्लिक मीटिंग में उस गैरेंटी का अनॉंस्मेंट राहूल गांधी जी ने किया है तो वो गैरेंटी है कि आदिवासी न्याई गैरेंटी आदिवासियों को न्याई देना यह हमारा पहला करते है और उनको सताया जा रहा है उनकी जमीन चीनी जा रही है उनको फारेस से बाहर मिकाला जा रहा है उनको उनके उपर इतने क्रिम्नल केसे सो रहे है और उसके अलावा हरैश्मेंट हो रहा है वहाँ महिलाओं का रेप होता है, बच्चियों का रेप होता है, कोई पूछने वाला नहीं है बॉंडेड लेबर उनको ठीट किया जाता है बहुत से आधिवासी लोकों को बॉंडेड लेबर के तहद बहार लिजाते हैं माइगरेंट वरकर्स के तहद लिजा के उनके सालों से रख लेते हैं इन चीजों को हम इन चीजों से चुटकारा पाने के लिए उनको हम इन आधिवासी न्याई गैरेंटी दे रहे हैं इसमें सुशान सुशासन और जैसा कि मैं अभी कहा कि वन अधिकार नियम और इनके लिए एक केस अभी स्पेशल बजेट तो है लेकिन कोई इंप्लिमेंट नहीं करता यसी यस्टी स्पेशल कॉंपोनेंट प्लैन एक कानूनी देना चाहिए लेकिन बहुत से जगे यह देते नहीं जैसा कि इसके लिए पहला कदम तिलंगाना आंधरा जो यसर थे उन्होंने यह सीपी सब प्लैन करके जितनी पॉपलेशन है उसी तरह उनको एक सब प्लैन करके उनके लिए ही वो पैसा खर्च किया जाता है और उनी के लिए प्रोग्राम्स बनाये जाते हैं उस बजेट से अगर बजेट उस वज साल खर्च नहीं होगा तो लैप्स नहीं होता वो आगे के साल उसको लिजाया जाता है तो यह बहुत बड़ा कदम है इसको हम सकती से जा जा अओ हमारे स्टेट रहेंगे वहाँ पर भी करेंगे और केंदर सरकार में भी जितनी आज सोशल फिर में इतनी बजेट हो दी है कि नाम के वास्ते रख रहे हैं स्कॉलर्शिप नहीं मिल रहा बच्चों को टाइम पर हास्टल का फीस बरने के लिए जल्दी पैसे देते नहीं और जिन जगे प्रावेट हास्टल में रहते हैं उस हास्टल में उनको जो खाने के लिए पैसे बोर्डिंग लॉजिंग का पैसे जो भेजना है वो भी वक्तिया भेजते नहीं उसी लिए बहुत से जगे बच्चों को जो वो कोर्स कर रहे हैं उनको भार निकाला जाता है और 50% बच्चे more or less इस वज़े से आदे में अपना सिक्षन खतम करते हैं तो इसी लिए ये हम राष्टी स्तर पर भी SCP का बज़ेट और special component से उनको दिलाने की पूरी कोशिश करेंगे और दूसरा मोदी सरकार दोरा ये जो वन की रक्षन याने फॉरेस्ट सेवगाड याने फॉरेस्ट को सुरक्षित करना है ये नहीं हो रहा वो बहुत से जगे industries को देकर बड़े-बड़े जो crony capitalist उनके चाहते हैं उनको देकर आज पूरा फॉरेस्ट खतम कर रहे हैं उससे बारिश भी कम हो रही है उससे जो लोग फॉरेस्ट के अंदर थे वो लोग एक-एक करके बाहर आ रहे हैं और जमीन भी जो इनके कबजे में थी वो भी उससे चुटका रहा हो रहा है तो उसको मजबूत बनाने के लिए कि उनके साथ ही रहे जमीन जंगल और जमीन जंगल और उनका और एक वर्ड़ है जल सारी पानी तो एक तीनू का रक्षन करना हम जरूर हमारा एक मुख्या बुद्दा रहेगा और उनको रक्षन करने के लिए पूरी कोशिस हम कानून के तहट करेंगे और उनकी हिफाज़त करेंगे और एक विशेश यह है कि जो पेशा जो पहले से यह कानून है इस कानून के तहट यह पंचायत में इसको ग्राम सरकार जह हम बूलते हैं लेकिन उनको जो अधिकार वा मिलना है वो नहीं मिलता तो उसलिए उनको मजबूती से जो कानून के तहट हमारे विलेज पंचायत है तालूका पंचायत है जिला पंचायत ले उसकी मजबूती हम लाएंगे एक हमने उसी ग्यारेंटी में यह रखा है और पंचवी उसमें यह है कि यह जो हमारे आदिवासी नाए केस में कॉंग्रेस पार्टी द्वारा यह लाए जाने वाले MSP का अधिकार जो कानून है और उसको जो कानूनी दर्जा देगा वो चोटे वन उपस वालों को भी कवर करेगा यह चोटे मोटे जितने भी फॉरेस्ट है या यह है उसको भी उसी तरीके से हम हिवाज़त करेंगे जैसा MSP के लिए हम गारेंटी दे रहे तो जो भी फॉरेस्ट एरिया में उगते हैं जो भी उत्पन होता है उसके लिए भी हमने अपना कानून बनाएंगे यह चीज़े हमने कर रहे हैं और इसके बाद फिर गारेंटी और भी है वो सकता है कल और परसू भी हम गारेंटी अनॉन्स करेंगे फिर आखरी में जो मुंबै में अमारी अन्तेज़ा यहने समामतेज़ा होगी और उसमें यह सारी चीज़े वहां पर लाकर हम बोलेंगे और आप सभी को दन्यवाद देता हों क्योंकि यह जो चीज़े आप कर रहे हैं आपके सामने रखे हैं इसलिए आप जो बहुत ही देर हो गई तो भी आप बाइट कर हमारे प्रेस कांफरेंस को महत दिया इसलिए आपको भी दन्यवाद देते हुए मैं अपने बात को खतल करता हुए इसी विशह पर रखेंगे प्यास करेंगे एक्ट में एक्ट में यह प्रोजिजन जिद जगे हैं यह में इस अब्लांड मींस बजेट जो होता है उसमें एक सब्लान होता है वो सब्लान क्या है यह सी और स्टी के लिए जितना उनकी जनसंग क्या है उसके अनुसार बजेट रखा जाता है फर्ज करो मेरा बजेट 10 लाग करोड है प्रोपरेशनेटली यस्टी का 15% यस्टी का 7% या 8% वो बजेट अलक रहेगा उसमें इर्गेशन प्रोजेट करने के लिए उनके लिए बोर बेल डालने के लिए एक्रिकल्चर लाइंड खरीदने के लिए छोटे-म्योटे बिजनेस करने के लिए ये सब पैसा उसमें दिया जाएगा इससे क्या होता है कि उनका पैसा उनके पाक जाएगा उनके वेले पेर के लिए जाएगा ये उसका मतलब है ये अब तीसरा क्या करनाटक में, करनाटक में भी अब जो बजट बनते हैं हमारे, अब 6-7 साल से वो बजट में भी हम इस अब प्लान का रखें, दूसरी चीज आपने जो पूछी कि जैसा आप मेसिपी का ग्यारेंटी है, वैसा ही वहाँ जो फॉरिस्ट आइटम्स है, उसको भ इस आइटम पर हम ग्यारेंटी देते हैं, यानि MSP देते हैं, वैसा ही वहाँ पर जो लोकों की डिमाइंड है, उन चीजों को हम नोटिफाइ करके, उसी आदार पर उनका जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, वो देगी. वो इसको लेंगे आपका क्या आपक्ड़ा है, आपको सपस्ट किया, वैसे लाख वेकेंसीज पड़े हुए हैं, वो अर्धसाइनिक में हो, या अपने पोलिस में हो, रेलवे में हो, या लाइसी में हो, ऐसे बहुत से सब आकड़े अगर आप निकाल लेंगे, तो 30 लाख वेकेंसीज है, अब उसको ये लोग भरती नहीं कर रहे हैं, इसलिए भरती नहीं कर रहे हैं, अगर वो भरती करेंगे, तो उसमें 50 परसेंट रिजर्वेशन जाएगा, और 50 परसेंट रिजर्वेशन गया, तो इसको जाएगा, ASE, AST, बैकवर्ड को जाएगा, इसलिए वो चाहते हैं, कि ए नोकरिया, पक्की नोकरिया नहीं देना, इसलिए वो क्या कर रहे हैं, कि कॉन्ट्रेक्ट बेसस पे लेना, और अपने डेल लेकर उनको नोकरी आज चड़ा रहे, तो उसमें क्या होता है, कहीं उनको प्राविडेंट फंड नहीं मिलता, ESI नहीं मिलता, कोई और जितना भी उनको अपने जो भी है, क्या हॉस्पिटल फैसलिटीज नहीं मिलते, ऐसे चीज़े हैं, बारिक चीज़े, तो उसको हम क्य कर रहे हैं, कि जितने सरकारी वेकेंसीज हैं, वो तो पहले भरो, दो करोड का तो, दो करोड का हिसाब से, आप तो बीस करोड देना था, मोधी साब, कहीं दिये क्या, अगर मैं बोलों तो आप कोई चपते भी नहीं, क्योंकि वो जूट बोल रहे, बोले, तो यह क्यों ऐस मैं जनता से पूसता हूँ, तो मेरे को रेस्पानस आता है, क्या मोधी साब जूटे हैं, क्या आप नोकरियां लेके आप जूट बोल रहे हैं, तो यह है, तो आउ रहे हैं, उसके बाद 15 लाग का भी वैसा ही बोले उन्हों, यह सब जुमले हैं, बोलके खुदी एड्मीट करते हैं, लेकिन फिर भी भारी मादरा में भारी इसमें प्रचार उंका होता है, बहुत कुछ किये बोलके, से लिए मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूँ, आज क्या जविशय है, उसमें सीमीद रहूँगा, उतना ही बोलके. अब से लागू करने के यह ऐसा, तो यह आप लोगू करने के लागू करने कर आदो लगाएंगे? आज के जी बढ़ा के, 80 क्रोर स्लोगों को मैंने फ्री अनाज दिया, ऐसा नहीं हमारा, हमारा जो है, पक्का काम होता है, पहले से यह है, देश को बनाने में हमारा बहुत बड़ा हात है, यह एक ही नहीं, बड़े-बड़े इंडस्ट्रीज हम बनाएं, कभी क्रेडिट नह आज लिए。 किौ numेटा नगती सेमाओत तikes या खुब कत्स अपांश्छा टेङ्ट्वेज EVERYjetsा आई इस भास अवाद्वेटान है ? वाहजा है ? नगता र nella स्वाफद्ट्ट रेजिखने लेत्च मत leashिजिए नप्रिशनल से to improve their economic status. Our main aim is to educate them, bring them in the mainstream. हम ऐसा नकली काम नहीं करना जाते हैं, हम असली काम करते हैं, इसलिए तो इस देश में आजादी के बाद इतने लोग एचुकेटेड बने हैं, नहीं तो नहीं बन देचे हैं. देखो भई, उन्हों क्या किये इसमें हम जाना नहीं चाहते हैं, वह उनको अधिकार है, वो कर ले दे हैं. हम क्या करना चाहते हैं, हम आपके सामने रखें. तो हमका हमारा सोच तो है, जो प्रावेट शेक्टर में हैं, इसको अप्रोप्रेट पोजिशन, उनको पोजिशन मिलना चाहिए, इसके लिए हम जरूर कोशिश कर रहे हैं, इसलिए तो अप्रेंटिस सिप, हर महेना उनको 8,500 रुपए देकर ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो अटोमेटिकली जब ट्रेंड, स्किल्ड लोग अवेलेबल होते हैं, नाचरली हम उस बात हर जगे इनको बिठाने के कोशिश करेंगें. प्रेंटिस सब्सक्राइबल होते हैं, देखो यह उनों खुद विरोधी हैं, कौन से उसलों पर विश्वास रखते हैं, उनकी एडालोजी कौन सी है, बेसिक कारे से सवर्फ मोदी जी की, यह मुझे बताओ, यह चुप आसू भाने से नहीं होता, या किसी को किसी खुर्ची पर बिटाने से वो काम नहीं होता, उनके लिए लड़ना पड़ता है, लड़ेसो वाले हमारे लोग हैं, और देश को समीदान बनाने वाले इसकी सभी इन सब बातों को उसको लेके ही अब आगे बढ़ रहे हैं, अब आप कुछ भी कहते हो, इनको मैंने रास्पदी बनाया, उनको मैं प्रदान मंत्री बनाया, यह नहीं है, उनके लिए तुम क्या युजना है, अब तक तुम लोग बनाएं, यह इंपोर्टेंट उससे कितना फाइदा हुआ, चुप, लिप सिंपती यह इससे कोई वाला फेदा भी कोई शमर्ला करती है, यह इससे कोई बनाएं, उनके खाइदा है, आप कौटो को खुछ फाइदे तो महारा हelyn कोई क्या आतर हो इससे के लिए, कैसे टैंपा छोपि क्या पीसाल। कभी पीचे होते हैं, कभी आगे होते हैं, उसी सीट पर दस लोग मांगने वालों कभी लिष्ट है हमारे पास सब्सक्राइब हैं, यह सवाल उठाते हैं, क्या पर्मिन्स पार्टी प्राइवेट प्राइवेट शेतर में रिजर्वेशन के बारे में सोच रही है, और दूसरा सर, और दूसरा, गास्च सेंसस को लेकर आपनों बॉइदा कर रहे हैं, करनाटक में आपकी सरकार है, आपको जारी क्यों नहीं हो रहें वो कब जारी हो अरे आप अर्नाटक तो सबसे पहले रिजर्वेशन दिया सुनिये कास्ट बेसस पे ही हावनूर कमिशन हिंदुस्तान में पहला आया देवराजर्स के पिरिड में उसको हमने इंप्लिमेंट किया उसके बाद अब बडोतरी होना कम होना उबात आओ रहें लेकिन इस तत्वों को इन उसलों को हमने पहले अपनाया अभी भी राहूल गांदी जी की यही इचा है हम सब की यही इचा है कि जाती जनगर्णा होने के बाद हर एक कमुनिटी का स्टेटस मिलेगा एकनॉमिक स्टेटस क्या है एडुकेशन स्टेटस क्या है स्किल डेवलप्मेंट का क्या है जमीन किसके पास कितना है पैसा कितने पास किसका है इंकम डैच देने वाले कितने लोग यह सब बाहर आएगा उस वक्त आपका जो प्रश्ण है उसका उत्तर मैं जरूर देऊंगा किसकी कैरेंटी ज्यादा मजबूत हैं कॉंग्रेज गरेंटी बना मोधी करेंट डेखो आप गलत प्रश्ण मुझे पूछ रहे मेरी गरेंटी तो चोरी कर लिए उन्होंने माही तो माही तो शुरू किया करनाटक में जीती एलेक्शन उसके बाद में हमने एक अंधर परद मोधी साहब ने हमारी ग्यारंटी को उन्होंने चोरी कर लिए के बोल रहे हैं यह हमारी ग्यारंटी आप से लिए